So hello everyone Prashant Chaudhary this side and दोस्तों ये है ट्रेडिंग का थर्ड पार्ट स्टार्ट हो चुका है थर्ड या फोर्थ वीडियो की शायद। अगर आप लोग ट्रेडिंग सीखना चाहते हो बिल्कुल ज़ीरो लेवल से एडवांस लेवल तक। हाँ जी दोस्तों, जैसे कि आप लोग जानते हो यार, मैं एफिलिएट मार्केटिंग भी करता हूँ और एफिलिएट मार्केटिंग बिल्कुल मैंने ज़ीरो से एडवांस तक सब कुछ सिखा रखा है। अगर आप आप बेशक मुझे जानते होगे, आपने मेरी वीडियोस देखी होंगी एफिलिएट मार्केटिंग की तो मेरे भाई अगर आप एफिलिएट मार्केटिंग सीखना चाहते हो तो पूरी प्ले आप जाके देख सकते हो, सीख सकते हो। लेकिन दोस्तों साथ में मैं ट्रेडिंग भी करता हूँ, ट्रेडिंग करते हुए मुझे करीब डेढ़ साल से ऊपर हो चुका है एंड दोस्तों काफी मैंने अच्छा खासा प्रॉफिट जनरेट करा है। तो मैं आज आपको ट्रेडिंग बहुत अच्छे से सिखाने वाला हूं। तो देखो मैंने पूरी playlist स्टार्ट कर दी है, playlist की लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में है, पहली वीडियो से देखना इस वीडियो तक, ठीक है। जब आप पहली वीडियो से देखोगे तब जाके आपको बहुत अच्छे से समझ आने वाला है, क्योंकि ये फोर्थ वीडियो होने वाली है हमारी ट्रेडिंग की, ठीक है। लेकिन आज इस वीडियो में हम क्या सीखने वाले हैं वो मैं आपको बता देता हूं दोस्तों। आज इस, आज इस जो वीडियो में हम सीखने वाले हैं candlestick pattern, आपको प्राइस एक्शन, मतलब ये सारी चीजें क्या होती हैं वो सारी चीजें हम इस वीडियो के अंदर सीखने वाले हैं। बहुत ज्यादा मजा आने वाला है सच में। अगर आप अपना ट्रेडिंग स्टार्ट करना चाहते हो तो ये वीडियो आप ले, आप लोगों के लिए ना इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, हर एक वीडियो इंपॉर्टेंट है जो मैं ट्रेडिंग के रिलेटेड बना रहा हूं। तो फर्स्ट वीडियो से देखना बहुत मजा आएगा आपको, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। मेरे लैपटॉप की स्क्रीन आपके सामने है दोस्तों। दोस्तों इसके ऊपर दिख रहा है आपको, लिख रहा है प्राइस एक्शन। प्राइस एक्शन क्या होता है, कैंडलस्टिक्स क्या होती है, मैं सारी चीज आपको बताने वाला हूं। लेकिन इससे पहले मैं फिर से आपको रिमाइंडर कर रहा हूं, जो मेरी पहली वीडियोस थी उसके ऊपर मैंने बताया कि ट्रेडिंग, ट्रेडिंग किसके लिए इंपॉर्टेंट है, कौन बंदा ट्रेडिंग कर सकता है, ठीक है, वो चीज मैंने आपको बताया है। उसके बाद आपको बताया रिस्क मैनेजमेंट, मनी मैनेजमेंट, कि भाई अगर आप ट्रेडिंग के अंदर आ रहे हो कितना आपके पास कैपिटल होना चाहिए, कितने कैपिटल से आप ट्रेड लोगे, ठीक है, कितने पर आप स्टॉप लॉस कट करोगे, कितना आप टारगेट लेना चाहिए, बिजनेस वर्सेस आपको गैम्बलिंग क्या होता है, ये सारी चीजें मैंने आपको बताई हैं इन पिछली वीडियोस में। तो भाई इन वीडियोस को देखना बहुत ज्यादा जरूरी है। और दोस्तों अगर आप candlestick ये जो ट्रेडिंग सीखना चाहते हो, अगर आप मुझसे सीखना चाहते हो, देखो मैं आपको स्लोली स्लोली बताता हूं, लेकिन हाँ मैं जीरो से एडवांस तक लेके जाऊंगा, सब कुछ धीरे धीरे सारी चीजें बताऊंगा। ऐसा नहीं होगा मैं एकदम एकदम कुछ भी कुछ भी बता दूं और आपका काम चालू हो जाए। तो भाई अगर किसी के अंदर पेशेंस है तो इस वीडियो को देखें, अदरवाइज वो वीडियो छोड़ के जा सकता है। बहुत वीडियो यूट्यूब पे कहीं भी जाके देख लो, कोई दिक्कत नहीं है। बट दो, दो चार बंदे मुझसे सीखना चाहते हैं उनको मैं सिखा रहा हूं। तो स्टार्ट करते हैं। देखो दोस्तों हमारा क्या है, हमने स्टार्ट करा है सबसे पहले अब, अब हम सीखेंगे प्राइस एक्शन क्या होता है। प्राइस एक्शन मतलब देखो मैं आपको बताता हूं, जैसे आपने देखा होगा एक मार्केट जो होती है ना, मार्केट इस तरीके से मूव करती है। आपने देखा होगा कैंडल्स बनी हुई होती हैं, इस तरीके से मार्केट मूव करती है, मतलब यहां से इधर जाती है मार्केट, फिर नीचे आ जाती है, फिर ऊपर चली जाती है, नीचे चली जाती है, ऊपर चली जाती है, मतलब इस तरीके से मार्केट मूव करती है। यहां से लेके यहां तक मूव करा जैसे मार्केट ने, तो मेरे भाई अब हम ये यहां से लेके जो यहां तक मूव करा इसको हम क्या कहेंगे, इसको ही कहते हैं दोस्तों प्राइस एक्शन, ठीक है। यहां से मार्केट यहां तक पहुंची कैसे, किसके द्वारा पहुंची, तो दोस्तों किसके द्वारा पहुंची, प्राइस एक्शन के द्वारा मार्केट यहां से यहां तक पहुंची। तो इस तरीके से प्राइस एक्शन वर्क करता है। जैसे हम क्या बात करने वाले हैं, मैं आपको एक चार्ट दिखाऊंगा, चार्ट के अंदर आपको बहुत सारी चीज सीखने को मिलेंगी। जैसे मैं आपको दिखाता हूं, ये है हमारा चार्ट, आप लोगों के सामने चार्ट दिख रहा है। ओके, इसको हटा के इसको खोलते हैं। देखो जैसे आप लोग देख पा रहे होगे, ये आपको यहां से, जैसे यहां से यहाँ से एक मार्केट चली और यहाँ से मार्केट चल के, यहाँ से चल के चल के चल के चल के यहाँ तक पहुँची। तो यहाँ तक जो मार्केट पहुँची है, यहाँ तक ये मार्केट पहुँची है, यहाँ से चल के गई है मार्केट और यहाँ तक मार्केट पहुँच गई। इस बॉक्स को देखो, यहाँ से चल के यहाँ तक इस मार्केट को पहुँच चुकी है। तो दोस्तों ये पहुँची किस तरीके से वो हम बात करेंगे, ठीक है। वो किस तरीके से पहुँची है दोस्तों, वो पहुँची है candlesticks की मदद से। देखो बहुत सारे चार्ट होते हैं, लेकिन हम जो मेन इंपॉर्टेंट चार्ट है हमारा वो होता है candlesticks का, ठीक है, क्योंकि हम इसमें हम देख पाते हैं कि कैंडल, देखो एक ये कैंडल बनी, ग्रीन कैंडल, रेड कैंडल, ऊपर जा रही है, नीचे जा रही है, ये इतनी जगह क्यों छोड़ रही है, डंडियाँ क्या होती हैं, ठीक है, ये इतने इस पार्ट को क्या कहते हैं, कैंडल किस तरीके से फॉर्म होती है, ये सारी चीजें मैं आपको बताने वाला हूं। मुझे पता है आपको इतने ज्यादा कंफ्यूजन होंगे कि भाई ये चार्ट क्या है, भाई ये क्या है, ये हरी डंडियाँ, ये लाल डंडियाँ, ये कैंडल, मोमबत्तियाँ, ये क्या है, ये सब कुछ बताऊँगा मेरे भाई, सब कुछ बताऊँगा, जीरो से बताऊँगा आपको। तो चलिए शुरू करते हैं, ठीक है, ओके। देखिए अब मैंने आपको candlestick बता दिया, अब मैं आपको बताता हूँ candlestick क्या होती है, कैसे बनती है, सारी चीजें मैं आपको बताता हूँ दोस्तों। देखो आप लोग देख पा रहे हो how to read a candle, हम एक कैंडल को कैसे देख सकते हैं, कैसे उसको रीड कर सकते हैं, कैसे पता चलेगा ये कैंडल बनी है तो इसके बाद प्राइस ऊपर जाएगा, फिर इसके बाद प्राइस नीचे जाएगा, ठीक है, ये सारी चीजें मैं आपको बताऊँगा, ठीक है। अब लेकिन ये, ये जो कैंडल है ये बनती किसके वजह से है दोस्तों, ये हरी कैंडल, ये लाल कैंडल, ये बनती किसके वजह से है, वो चीज ब-, पहले ये जानना बहुत जरूरी है कि भाई चलो हमने मान लिया ये हरी कैंडल है, लाल कैंडल है, ये बनी क्यों, किस लिए बनी, वो क्यों बनी, वो आपको बताता हूँ दोस्तों। देखो मैं आपको बताता हूँ, देखो ये बनी क्यों। देखो दोस्तों मार्केट के अंदर क्या होता है, एक, एक, एक वो लोग होते हैं जो कोई चीज खरीदते हैं और एक वो लोग होते हैं जो कुछ बेचते हैं, मतलब बायर और सेल, सेलर, ठीक है। ये हो गए यहाँ पे सेलर्स, ठीक है, यहाँ पे सेल हो रहा है और यहाँ पे बाय हो रहा है, ठीक है। मान लेते हैं यहाँ पे कुछ लोग हैं जो यहाँ से कुछ लोग खरीद रहे हैं, मार्केट के स्टॉक्स हैं उनको खरीद रहे हैं, स्टॉक्स खरीद रहे हैं। स्टॉक्स होते हैं, आपको पता होगा, इतना तो भाई पता ही होगा कि मार्केट शेयर बाजार के अंदर स्टॉक्स खरीदे बेचे जाते हैं, शेयर्स खरीदे बेचे जाते हैं, ठीक है। तो जैसे यहाँ से यहाँ पे जो है बहुत ज़्यादा बायर्स हैं, मतलब बहुत ज़्यादा लोग हैं जो स-, खरीदना चाह रहे हैं। अगर जब लोग खरीदना चाहेंगे दोस्तों तो समझो ग्रीन कैंडल बन रही है आपकी, ठीक है। यहाँ से लोग चाह रहे हैं खरीदना तो यहाँ से बनेगी आपकी ग्रीन कैंडल, इस तरीके से कैंडल बन जाएगी आपकी ग्रीन, ठीक है, जैसे कि आप लोग देख पा रहे हो कि इस तरीके से ग्रीन कैंडल बनेगी। लेकिन अब जैसे ग्रीन कैंडल यहाँ तक पहुँच रही है, पहुँच रही है, लेकिन ऊपर लोग सोच रहे हैं यार यहाँ तक ही जाएगा, इससे नीचे यहाँ से बिकेगा। यहाँ पे बैठे हैं बायर्स, मतलब कि सेलर बैठे हैं जो ऊपर से बेच रहे हैं, नीचे से खरीद रहे हैं, ठीक है। यहाँ से यहाँ जैसे कोई समझ लो यह प्राइस है, यहाँ पे कोई सामान यहाँ पे है, तो बहुत सारे लोग यहाँ से क्या करेंगे, यहाँ से इसको सोचेंगे कि मैं यहाँ से इसको ऊपर कर देता हूँ, मतलब कि यहाँ से खरीद लेता हूँ, ये यहाँ से ऊपर जाएगा। तो जब लोग खरीदते हैं तो हरी कैंडल बन जाएगी, ऊपर चला जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे हैं कुछ लोग जो क्या करते हैं, बेचने वाले हैं, ऊपर बैठे हैं कि भाई इससे ऊपर नहीं जाएगा, वो लोग यहाँ से बेच रहे हैं। तो इस तरीके से कैंडल का फॉर्मेशन होता है, ऊपर नीचे इस तरीके से मार्केट जाती है। जब लोग ये पूरा मार्केट जो है ना खरीदने और बेचने का गेम है। एक आदमी खरीदेगा, एक आदमी बेचेगा, ठीक है, जिसकी डायरेक्शन में मार्केट चलेगी उसका पैसा। मान लीजिए आपने, आप हो यहाँ पे खरीदने वाले, आप हो सेल बायर, आप खरीदा, आप, आपने कोई स्टॉक खरीदा और मार्केट ऊपर चलेगी, खरीद लिया आपने, मार्केट ऊपर चलेगी, आपका पैसा बन गया, ठीक है। लेकिन आपने जैसे ही खरीदा और मार्केट नीचे चली गई, बेक, तो जो जिसने बेचा होगा उसका पैसा बन जाएगा, ठीक है। इतनी बात समझ आ गई। तो भाई यही चीज़ है। तो मैं आपको समझाऊंगा candlestick अब सारी चीज़ें, क्योंकि मेरे भाई मुझे पता है थोड़ा टिपिकल लग रहा होगा आपके लिए, लेकिन कोई दिक्कत वाली बात नहीं। जब आप धीरे धीरे देखते रहोगे ना वीडियो को, आपको समझ आएगा हाँ चीज़ क्या है, ठीक है। सबके लिए टिपिकल होता है, लेकिन जो इस स्टेप से पार कर जाता है ना वही पैसा कमा के जाता है, ठीक है। चलिए अब हम देखेंगे भाई ये कैंडलस्टिक्स कैसे बनती, क्या होता है, ठीक है। हम कैंडलस्टिक्स को कैसे रीड कर सकते हैं, चलो मैं रीड करके बताता हूँ आपको। देखो कोई भी हरी कैंडल होगी ना, ग्रीन कैंडल होगी, मैं आपको बता रहा हूँ, ग्रीन कैंडल होगी ना कोई भी, मार्केट के अंदर दो तरह की कैंडल होती है, एक रेड और ग्रीन, यही होती है, कलर चेंज कर दो, कुछ भी कर दो, बट रेड और ग्रीन होती है मेन, ठीक है, ओके। जब आपके पास ये दोनों कैंडल होती है ना ब्रदर, तो आपको क्या करना होता है, सबसे पहले हमें रीड करना पड़ता है वो क्या है कैसे। देखो जो ग्रीन कैंडल होगी ना दोस्तों, ग्रीन कैंडल यहां से ओपन होगी, ठीक है, यहां से ओपन होगी। अगर ग्रीन बन रही होगी तो बता रहा हूं मैं आपको, ग्रीन होगी तो नीचे से ओपन होगी यहां से, और अगर ये ऊपर को ग्रीन जा रही है तो ये बने जाएगी ऊपर को। ग्रीन कैंडल यहां से ओपन होती है, ये ओपन हो गया उसका, ठीक है, और यहां तक ऊपर गई और यहां जाके बंद हो गई, ठीक है, ये हो गया क्लोज। सबसे पहले इतनी बात समझ लो। ये जो होती है कैंडल की, इसको कहते हैं बॉडी। ये क्या है, बॉडी हो गई कैंडल की, और यहाँ पे क्लोज हुई है, यहाँ पे ओपन हुई है। मतलब समझाता हूँ क्योंकि बहुत सारे लोग यहीं कंफ्यूज हो जाएंगे, मुझे पता है क्योंकि मैं बहुत कंफ्यूज हुआ था। देखो क्या है, आपको बताता हूँ यार अच्छे से। देखो यहाँ पे जो है ना, यहाँ से जैसे पांच मिनट बाद, जैसे पांच मिनट बाद ये कोई कैंडल बन रही थी, ठीक है, तो पांच मिनट बाद हर कैंडल बन रही है, पांच मिनट चलती है कैंडल बंद हो जाती है, पांच मिनट चलती कैंडल बंद हो जाती। तो पांच मिनट बाद जब दूसरी कैंडल बनी होगी ना, तो यहां से स्टार्ट हुई होगी बननी वो, अगर ग्रीन कैंडल है यहां से बननी स्टार्ट हुई और यहां से फिर प्राइस हो सकता है ऊपर गया, ऊपर गया, यहां तक गया, फिर नीचे आ गया और यहां आके बंद हो गया, ठीक है। यहां पे हो गया क्लोज, यहां पे ओपन, यहां से ओपन हो रही है कैंडल और यहां से क्लोज हुई है। इतना पार्ट पहले जानना हमें जरूरी है, सीखना जरूरी है। तो मैं इसको ही आपको चार्ट पे बताऊंगा पहले, ठीक है, कि क्लोज ओपन क्या है। देखो क्योंकि मैं यहां पे बता दूंगा, ये थ्योरी नहीं चल रही है भाई, सीखने का गेम है पूरा। अब देखो जैसे मैं इसमें कैंडल को आपको सिखाता हूं, जैसे ये कैंडल है, आप लोग देख पा रहे हो कि ये वाली कैंडल, इसको और जूम कर देते हैं बढ़िया तरीके से, ये लाइव है, बिल्कुल लाइव है। जैसे क्या है दोस्तों, यहां से जैसे ये वाली कैंडल के बाद ये वाली जो कैंडल है ना, ये वाली कैंडल है, इस वाली कैंडल के बाद एक कैंडल बनी और यहां से इसका प्राइस जो है, यहां से ये जो दिख रहा है, यहां से बननी चालू हुई और यहां पर तक गई ऊपर, ऊपर जाके यहां बनी और यहां पर, यहां से ऊपर गई होगी और फिर प्राइस नीचे आया होगा, यहां जाके क्लोज हो गई होगी। तो मतलब कैंडल यहां से बनी और यहां पर क्लोज हो गई।
ये ग्रीन कैंडल क्या होती है, नीचे से बनती है और ऊपर जाके क्लोज होती है। याद रखना, ग्रीन कैंडल नीचे से बनती है और ऊपर जाके क्लोज होती है, ठीक है, क्योंकि ग्रीन का मतलब है नीचे से लेना, ऊपर जाके बेच देना, मतलब ग्रीन का ये समझ लो नीचे से बनी है ऊपर जाके बंद हो जाएगी, ठीक है। ये चीज मैं आपको समझा दिया है। अब देखो और भी कैंडल का एग्जाम्पल लेंगे, ऐसा नहीं है कि आप सो, सोचो यार मतलब क्या है भैया ये, ठीक है, ओके वेट। जैसे एग्जाम्पल इस वाली कैंडल को, कोई भी कैंडल उठा लो, जैसे ये वाली कैंडल उठा लेते हैं, ये वाली उठा लेते हैं कि मेरे भाई यहाँ से कैंडल बनी होगी, यहाँ बनी है और ऊपर जाके क्लोज हुई है। ये वाली कैंडल यहाँ से बनी है, ऊपर जाके क्लोज हुई है, यहाँ से बनी है, ऊपर जाके क्लोज हुई है, ठीक है। सारी कैंडल आप चेक कर लो, यहाँ से बनी है, ऊपर जाके क्लोज हुई है। देखो इस कैंडल के अंदर विक नहीं है, वो नहीं है, मतलब यहाँ पे जैसे डंडियाँ है ना, इसमें डंडियाँ नहीं है, वो कैसे है सब कुछ बताऊँगा मैं आगे आपको, ठीक है। हर एक कैंडल को पढ़ना मुश्किल है। देखो ये है, यहाँ से बनी है और यहाँ जाके क्लोज हुई है, यहाँ से बनी है और यहाँ जाके क्लोज हुई। मतलब मैं आपको इतने सारे एग्जाम्पल बता रहा हूँ कि आपका सबसे पहले यही डाउट क्लियर हो कि जो ग्रीन कैंडल बनती है ना ब्रदर, ग्रीन कैंडल जो बनती है वो नीचे से बनती है, ऊपर जाके क्लोज होती है, ठीक है। ग्रीन कैंडल का I hope आपको डाउट क्लियर हो गया होगा, ठीक है। अब आगे चलते हैं, ठीक है। अब आते हैं अपने रेड कैंडल के ऊपर। जो हमारी रेड कैंडल होती है ना ब्रदर, ये जस्ट इसके उल्टा होती है। उल्टा क्या है कि ये ऊपर से बनना स्टार्ट होती है और नीचे आती है और नीचे आके क्लोज हो जाती है। ऊपर से बनती है और नीचे आके क्लोज हो जाती है, बिल्कुल जस्ट इसका अपोजिट है। हम चार्ट के अंदर भी देखेंगे उस चीज को। अब मैं आपको बताता हूँ, ये जो आपको डंडी दिखाई दे रही है ना डंडी, इसको कहते हैं विक, ठीक है। ये कैंडल का विक होती है। विक कैसे बनती है वो आपको बताऊँगा। ये जो होती है बॉडी होती है और यहाँ पे ओपन, ये क्लोज हो गई है और यहाँ से ओपन हुई है। रेड कैंडल ऊपर से चालू होगी बनना और नीचे आएगी और यहाँ के क्लोज हो जाएगी, ठीक है। और ये अगर मैं आपको बताता हूँ अब ये विक कैसे बनती है, मैं सारी चीज आपको बताता हूँ। देखो, देखो मैं आपको बताता हूँ क्या हुआ होगा, हुआ क्या होगा मैं आपको बताता हूँ। यही है प्राइस एक्शन को रीड करना, यही है। देखो मैं बताता हूँ क्या हुआ होगा। यहाँ से कैंडल जैसे ओपन हुई है, यहाँ से कैंडल बननी स्टार्ट हुई। अब ये ये भूल जाओ, नीचे का पार्ट है ही नहीं, ये भूल जाओ, ये नीचे का पार्ट है ही नहीं। यहाँ से ओपन हुआ और ये मार्केट क्या करा, ये पहले ग्रीन बन रही होगी, थोड़ी सी ऊपर गई, यहाँ ऊपर गई, ग्रीन बन रही होगी। यहाँ पे क्या हो रही होगी, यहाँ पे, यहाँ पे बन रही होगी ग्रीन कलर की, इधर इस टाइम पे ग्रीन कलर की बन रही होगी, लेकिन यहाँ वो रुकी नहीं, यहाँ पे रुकी नहीं और ओपन होने के बाद ये नीचे आ गई, ये गिर गई नीचे के लिए, ये नीचे के लिए आई और नीचे आई यहाँ तक, ये यहाँ तक आई। लेकिन यहाँ से भी लोगों ने क्या काम करा, यहाँ पे कुछ बायर्स आ गए, उन्होंने उसको बेच दिया तो यहाँ पर बन गई। तो फिर यहाँ आके पाँच मिनट इसके कंप्लीट हो गए और पाँच मिनट में कैंडल क्लोज हो गई, ठीक है। तो मतलब ओपन यहाँ से हुई, पहले ऊपर गई, ऊपर नहीं रुक पाई, ऊपर नहीं बन पाई, तो फिर नीचे आई, मतलब कि क्या ऊपर क्या अपने जो, जो बेचने वाले हैं वो बिल्कुल स्ट्रांग नहीं थे, तो लोग आ गए यहाँ पे, इसको नीचे को धकेल दिया, रेड कैंडल बन गई।
अगर ये कोई भी कैंडल यहाँ से ओपन हुई, ठीक है, समझ जाओ इस चीज़ को, क्योंकि मैं इतना ज़्यादा कंफ्यूज होता हूँ, मैं समझ सकता हूँ कि आप, आप भी बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हुए होगे, ठीक है, क्योंकि मैंने ये इसको सीखने में बहुत टाइम लग गया था, मुझे समझ ही नहीं आ रहा था कि यार कहाँ से बनी, क्या क्लोज हुई। तो मैं आपको अच्छे से समझाना चाह रहा हूँ। जो आपकी रेड कैंडल होगी ऊपर से बनेगी और नीचे आके क्लोज हो जाएगी। अगर रेड कैंडल यहाँ से बनती है और थोड़ी ऊपर जाती है और थोड़ी ऊपर जा रही है तो ग्रीन बन रही होगी उस टाइम, लेकिन ग्रीन से वो नीचे आएगी और उसके बाद पूरी नीचे तक बन जाएगी और वो बन जाएगी रेड कैंडल दोस्तों, ठीक है। इसमें थोड़ा सा कंफ्यूजन होता है, लेकिन ये जैसे आप सीखते रहोगे आप समझ जाओगे कि ये कैसे बनी है, क्या हुए, इसकी आप बिल्कुल बेफिक्र हो, ये चीज़ मैं आपको अच्छे से सिखा दूँगा, ठीक है। तो सबसे पहले आपने I hope इतना सीखा होगा कि जो रेड कैंडल और ग्रीन कैंडल बनती किस तरीके से है, ठीक है। और हम चार्ट पर सिखाएँगे। देखो आज मैं सिर्फ आपको यही सिखाऊँगा कि भाई candlestick जो बनती कैसे है, आगे तो candlestick बाद में बताएँगे, ठीक है, और भी हम बहुत ज़्यादा एग्जाम्पल लेने वाले हैं आज, ठीक है। ओके, अब हम रेड कैंडल का एग्जाम्पल लेते हैं दोस्तों। रेड कैंडल कैसी होती है देखो। ओके, जैसे ही रेड कैंडल है, जैसे ये वाला एग्जाम्पल लेते हैं रेड कैंडल। रेड कैंडल मैंने क्या कहा था, ऊपर से बनेगी और नीचे जाके क्लोज होगी, ये बात कही है मैंने। मैं इधर वाले इसको ले लेते हैं कि ऊपर से बनेगी, ऊपर से बनेगी और नीचे जाके क्लोज होगी। देखो हर एक कैंडल ऐसी करेगी कि ये यहां से बननी स्टार्ट हुई है, ये थी अगली कैंडल रेड बनी, कैसे, यहां, यहां चालू हुई मार्केट और फिर यहां जाके क्लोज हो गई, ऊपर से बनी नीचे क्लोज होगी, ऊपर से बनेगी नीचे क्लोज होगी। अब देखो ग्रीन कैंडल जैसे मैंने आपको बताया कि नीचे से बनी है ये और ऊपर जाके क्लोज हो गई है, नीचे से बनी थी यहां से ऊपर जाके क्लोज हो गई है। अब हुआ क्या था, देखो जैसे इसका एग्जाम्पल लेता हूं मैं, इसका एग्जाम्पल लेता हूं, यहां से बननी चालू हुई, पहले क्या करा इसने, हो सकता है ये नीचे गई हो, पहले ये रेड वाली बन गई हो, नीचे रेड बनी हो, पहले रेड बनी हो, लेकिन रेड रुक नहीं पाई और ऊपर चली गई ग्रीन की तरफ को और यहां तक पहुँची हो, लेकिन ग्रीन में भी ऊपर नहीं रुक पाई और यहां आके रुक गई हो, तो यहां जाके बंद हो गई। तो मतलब यहां से चालू हुई थी, चारों तरफ घूम के फिर के यहां से चालू होके ऊपर ही बंद हो गई, तो मतलब ये ग्रीन है, नीचे से चालू हुई है ऊपर क्लोज हो रही है, मतलब ग्रीन कैंडल। ऊपर से चालू हुई है और नीचे जाके क्लोज हो रही है, मतलब रेड कैंडल। इतना ही समझ जाओ, ग्रीन और रेड में अगर आपने डिफरेंस समझ लिया तो आने आगे जो मैं वीडियो बनाने वाला हूं जिसमें आपको मैं बताऊंगा किस तरीके से क्या क्या कैंडल, आपको पता है क्या क्या चीज समझ नहीं आ रही होगी इसके अंदर कि भाई ये कैंडल कैसी है, ये कैसी है, ये वाली कैसी है, ये बड़ी अजीब लग रही है, ये बड़ी लंबी कैंडल है, ये, ये तो इसमें तो ये जो इसकी डंडी है ये विक है, जो विक कहते हैं इसको भी याद रखना, विक जो इसकी विक है ये कितनी बड़ी है, इसमें तो विक बहुत छोटी सी है, और बहुत कैंडल आपको मिल जाएंगी जिसमें विक है नहीं, देखो इसमें नीचे विक ही नहीं है, ठीक है, नीचे है ही नहीं विक, ठीक है, जैसे इसमें बहुत छोटी छोटी विक्स हैं। तो भाई इस तरीके से ये कैसे बनी है, क्या होती हैं, मतलब कि बहुत सारे टाइप की कैंडल होती हैं, हर एक कैंडल का अलग अलग नाम है। मैं आपको बताऊंगा किस तरीके से एक वर्क करती हैं। इन कैंडल को देख के अब पता लग जाएगा कि मार्केट ऊपर जाना है या मार्केट नीचे जाने वाला है, ठीक है। तो ये सारी चीजें मैं आपको सिखाऊंगा, बिल्कुल बेफिक्र रहो। देखो आपको दिख रहा है ना कि यहां से मार्केट डाउन क्यों गया, ये ये इतनी बड़ी कैंडल है, इसको मतलब क्या हुआ, इसका यहाँ तक पहुंचा, फिर ये जो रेड ग्रीन कैंडल बनी इसका मतलब क्या हुआ, ये सारी चीजें मैं आपको बताने वाला हूं नेक्स्ट वीडियो में। तो मेरे भाई इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि मैं आपको बिल्कुल जीरो से लर्निंग देने वाला हूं। मुझे पता है ये वीडियो आपको बहुत कुछ समझ आई होगी, लेकिन जो लोग ऑलरेडी जानते हैं भाई candlestick, भाई इस वीडियो को आप स्किप कर सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, क्योंकि मैं उन लोगों को भी साथ लेके चल रहा हूं जिन लोगों को कुछ भी नहीं आता है, ठीक है। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। नेक्स्ट वीडियो में आपको मैं कैंडल के टाइप बताने वाला हूं कि कैंडल की विक बड़ी क्यों है, छोटी क्यों है, कौन सी आपकी डोजी कैंडल होती है, हैमर कैंडल कौन सी होती है, सारी कैंडल मैं आपको बताने वाला हूं, ठीक है। तो बिल्कुल बेफिक्र होकर आप मेरे चैनल को फॉलो कर सकते हो, वीडियोस देख सकते हो, playlist चेक कर लो। अगर आप सच में Trading सीखना चाहते हो तो नीचे जो playlist है उस पर क्लिक करो और शुरू से उस playlist को देखना चालू करो, और नेक्स्ट वीडियो जाएगी उसके अंदर आप सीखना देखना कि मैं candlestick कितनी तरह की होती है, क्या क्या काम करना होता है। ओके गाइस, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।